आज हम रविनार टेगोर की दूसी पोएम लास्ट कर्टन के बारे में पढ़ेंगे लास्ट कर्टन भी उनकी फैमस क्रियेशन गीतांजली की ही पोएमों का एक पार्ट है ये 92 नमर की पोएम है जो गीतांजली में टोटल पोएम है 103 त्री उन में से एक पोएम है ये 92 नमर की लास्ट कार्टन ये एक रिमारकेबल पोएम है रवेनाट तेगर की और जो इस पोएम है इसकी थीम है अगर इस धरती पर जिस किसी ने भी जनम लिया उसकी डैथ होना जरूरी है और डैथ एक uncertainty होती है कि कब हो जाए किसी को नहीं पता तो उस जो greatest truth है हमारी life का वहाँ पर उसको डैथ का जो कर्टन है उसको पोएम बताने की कोशिस करता है और यहीं पर उसको last कर्टन बुला है ठीक है अब बात यह आजाता है कि कहसे पोएट क्यों चाहता है पोएट की हमें death की जो reality उससे अभियर करना क्यों चाहता है ज्यादा तर जितने भी human being होते हैं वो अपने जो तरह precious time होता है उसको end कर लेते हैं futility में अपनी human ambition को gain करने की जो कोशिस है उसकी जो futility है उसको अपने जो crucial time होता है important time हो जो enjoyment का होता है जो thinking का होता है उसको lost कर देते हैं तो यह poet है बार बार यही बोल रहा है कि जो worldly आपकी जो possessions हैं जो achievement है वो आपके कोई भी चीज आपके गिरेब तक नहीं जाएगी गिरेब में केवल आप खुद जाओंगे और वो जो चीज आपके साथ में जाएगी वो है goodness जो goodness आपने अधर लोगों के साथ दिखाई है आपने अधर लोगों के साथ कैसा भी बियर किया है और आपकी खुद की personal life है वो किस तरह से कितनी अच्छाईयों के साथ में रही है तो यह जो पूरी poem है last curtain कि हमें यहीं बता रहे हैं कि death एक important part है हमारी life का अगर हमने इस परत्वी पर अगजनम लिया है तो हमारी death होना भी जरूरी है हमारी मृत्व होगी बट एक death को हमें reality में देखें उस चीज में देखें कि जो हम आज बढ़ली possession में लगे हैं उनकी ज अच्छे कारम करके एक अच्छा वर्क करके ही अपने मितले अपने अच्छाई को छोड़ सकते हैं और उसी को अपनी ग्रेव तक ले जा सकते हैं ना कि हम worldly pleasures को जो हमारी positions हैं चीजों के उपर मकान इन चीजों इनको छोड़ कि हमके बार goodness को ही अपने साथ में ले जा सकते ह हैं हमारे रवेना टेगोड जो बार बार इसमें यही बताते हैं और यह पूरी पोईम है उनकी life or death के round गुमती है ठीक है अब हम अपनी पोईम को start करते हैं I know that the day will come when my sight of this earth shall be lost I know that the day मैं जानता हूं कि वह दिन आएगा मतलब that the day का मतलब है यहां पर उसकी death होने का day आएगा when my sight of this earth shall be lost sight मतलब दरश्टे जो उसकी इस धरती को देखने की जोती थी जो आँखों के जोती shall be lost वो भी खो जाए अब यह तो है यह अगर हम मरते हैं तो हमारी सबी चीज़े तो खतम होंगी ना and life will take its leave in silence drawing the last curtain over my eyes अब देखो यह थोड़ी मतलब emotionally हमें connect भी करती है और थोड़ी हमें मतलब एक तरह से पैसे बेम में इस poem को लिखाया है ठीक है तो यह poem बहिए बोल रहा है कि हमारी जो life है will take its leave in silence हमेशा कि सान्ती में छोड़ दी जाएगी ली मतलब छोड़ दी जाएगी सान्ती में चली जाएगी ड्रोइंग लास्ट कटन ओवर माइ ऐसा कब होगा जो मैरी life हमें दिखना कब बंद होगा हमने life सान्ती में कब चली जाएगी अर्लास्ट जो लाइन है उन से हमें स्टार्ट करते हैं कि जब ड्रोइंग मतलब डाल दे जाएगा लास्ट करटन अंति पर्दा और माइज मेरी आखों के उपर जो बतले से यहां पर स्रावड है कफन यूज वर्ड है जो हम कोई इंसन मरता तो उसकी आखें कवर अपकर देते तो वहीं यहां लास्ट करटन उसी बढ़के लिए उसे किया है कि जो लास्ट करटन जो मेरी आखों के उपर डाल दिया जाएगा तब मेरी लाइफ क्या होगी साइलेंस में चली जाएगी और जो मैं दीख रहा है इस अर्थ को वह भी खो जाएगी और ऐसा तब होगा जब मुझे प सब्सक्राइब कर लेता है जिसको वाइट क्लॉथ होता है अब सेकंड इस्टेंजा के और हम चलते हैं यह स्टार्स विल वॉच एट नाइट एंड मॉर्निंग राइज विफोर एंड आवर्स हीप लाइक सीवेब्स कास्टिंग प्लेजर्स एंड पेंज अब पोल रहा है पूर्स की में मेरे साथ में यह जव-ए फर्स इस्टेंज कर एंपॉर्टर a trainings के एकस्प्लेशन के इपार्ड एकस्पलेशन केरि Keeping ए और आवर जो घंटे हैं घंटे हैं इसको मतलब है विती थोंगे बताएंगे कैसे बताएंगे कि जो जो एदरा सी वेब्स हैं जो लहरे हैं ठीक है लहरे हैं वो क्या करते कास्टिंग अप कास्टिंग मतलब एक के बाद आ रही है एक जा रही है तो वो हमें इस बात का बता र दुख नहीं हुए जिस तरह से एकच्छि जितने भी राइटर है उन्होंने क्या किया वो कि किनारे की तरा डाल जैती हैं तो उसी उनकए पात्तर पत्थारों के तुन्हात और पेंस से की है। मतलब जो ने गए है Спर्पिन वोग जो सोप्राइब और Πरोसेस है। वो होते रहें किसी का मेरो कि जाने से कोई फराखे नहीं पड़ेगा तो अब यह मिनिंग समझ आगे आपको, sea waves मतलब उतल लहरे, casting up का मतलब throwing up the saw, किनारे के ओपर मतलब तोकड़ों को ना, throwing on the saw, ठीक है, casting up, throwing, thro, w ing, throwing on the saw, ठीक है, यह throwing on the saw के प्लेजर और जो पैन है, उनको डालना, ठीक है, अब आ जाते हैं, आपके थर्ड स्टेंज जाके ओपर हम आते हैं, कि third stranger क्या बोलता है और क्या वो कहना चाहता है ये दोन अस्टेंजों में कोई doubt अब आते हैं when I think of this end of my moment the barrier of the moment and I see by the light of the day when I think of this end of my moment जब मैं अपने उन छड़ों को खतम होने के बारे में सोचता हूँ कि कैसे मेरे जो छोटे actually इसमें बोला है जब हमारी death नजदीक आती है तो हमें एक घंटा एक छण के बराबर लगता है तो पोईट वहीं यही बात हमें बताने कि यहां पर कोशिश करता है ठीक है और जो छणों के जो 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 रोक थी जिनकी वज़े से रुकावट थी जिन चणों की जो रुकावट थी वह भी टूर जाते हैं और आई सी बाइदा लाट जब मैं मृत्यों की चमक को देखता हूं तो जो जो मूमेंट थी जो मुझे दुख हो रहा था जो में चणों का आनंद नहीं ले जाता है तो वह चीज़ें जिनके लिए मैं परेशान हो रहा है इतना दुख हो रहा है मुझे यहीं छोड़ जाएंगे और कोई मेरे साथ जाने वहाल नहीं है लेकिन यह सब चीज़ें फूट को फरील तब होती जब उसके पास में मिल सब्सक्ति जो अवेकन हो जाता है वह जो उसकी सोच है उसमें एक है अवेकन हो जाता है यह संगूमार आजाती इस अंसर जो की वर्ली जो रियालेटिव थी टैँट की जो